विद्यार्थियों, आज जो हम आपका विषय ले रहे हैं वो है लर्निंग, यानी सीखना। संगीत में सीखना ये प्रक्रिया किस तरीके से होती है, इस पर हम चर्चा करेंगे। Learning is a process of improvement. सीखना जो है, हम देखते हैं कि व्यक्ति अपनी जब से जन्म लेता है, वो प्रारंभ से ही जो है बाल्यकाल से ही वो जीवन पर्यंत जो है उसके बाद वो कुछ ना कुछ सीखता चला आता है। तो सीखना एक प्रक्रिया है जो सदैव और सर्वथा चलती रहती है, अतः इसमें निरंतरता व सार्वभौमिकता का गुण है। व्यक्ति आजीवन सीखता हुआ इसके परिणाम स्वरूप अपने व्यवहार में परिवर्तन लाता हुआ क्रमशः जीवन में आगे बढ़ता चला जाता है। इसलिए वुडवर्ड्स ने कहा है कि learning is a process of development. व्यक्ति जो है जीवन पर्यंत सीखता है और स्वयं जो है को वातावरण के अनुकूल व्यवस्थित करने का अपनी की चेष्टा जो है वो करता रहता है। सीखने में मुख्यतः दो तत्व उसको सहायता देते हैं, पहला परिपक्वता, दूसरा अनुभूति से लाभ उठाने की योग्यता। संगीत सीखने में भी यही दो तत्व सहायक होते हैं। एक संगीत सीखने वाले बालक की परिपक्वता, अभिवृद्धि, विकास उम्र के साथ जुड़े होते हैं। बालक में कुछ जन्मजात प्रवृत्तियाँ होती हैं जो उसकी प्रारंभिक प्रतिक्रियाओं की दिशा निर्धारित करती हैं। प्राणी इन्हीं प्रतिक्रियाओं के सहारे स्वयं को वातावरण के अनुकूल ढालता है जो उसे जन्म के से जो है मिली होती हैं। धीरे धीरे जो है इस वातावरण के द्वारा है। अब इसमें हम ये देखते हैं कि यदि इस वातावरण का जो है वो यदि वो संगीतमय हो और बच्चों को संगीत के प्रति थोड़ी रुचि हो तो उसके लिए सीखना जो है वो बहुत सरल हो जाता है। पर देखा जाए तो मानव बहुत जटिल जीवन में जन्म लेता है, अतः उसके व्यवहार की को दिशा देने में यह जन्मजात प्रवृत्तियाँ समर्थ नहीं हो पाती। अतः अपनी प्रतिक्रिया व व्यवहार को व्यापक एवं वातावरण के उपयुक्त बनाने के लिए उसे अनुभव का सहारा लेना पड़ता है। अब जैसे संगीत के माध्यम के लिए हम कह सकते हैं कि जितने आ, कोई भी व्यक्ति बच्चा जब शुरुआत प्रारंभ से ही जितने प्रकार के गाने बजाने वो सुनेगा, संगीत सम्मेलन अटेंड करेगा, वह उतना ही संगीत को सीखेगा। इस अर्थ में सीखने की परिभाषा हम कह सकते हैं कि वातावरण के प्रति जो वातावरण के प्रति जो है जो उसके अपनी उसकी विभिन्न प्रकार की जो प्रतिक्रिया और अपनाने की प्रक्रिया ही जो है वो सीखना है।
सीखना जो है ये इसके लिए जो हम कह सकते हैं कि सीखने की में तात्पर्य है संचयी उन्नति, यानी जब सीखने की प्रक्रिया जब विकास की अवस्था में है, होती है, तब उस समय उसमें कुछ परिवर्तन आ जाते हैं जिससे उसकी उन्नति स्वरूप का भली भांति आकलन किया जा सकता है। जीवन के प्रारंभ में हम देखते हैं कि बालक में जो उसका सीखने की प्रक्रिया का जो स्वरूप होता है वो बड़ा अपरिष्कृत होता है, क्योंकि उस समय बालक का मन भी बड़ा अस्थिर सा होता है। अतः वो उम्र के साथ साथ उसमें धीरे धीरे वो जो है जैसे जैसे उसकी उम्र में विकास होता है, उसके विचारों में अनिश्चितता और अस्थिरता जो है कम होती जाती है और वह अपने कार्यों को सफलतापूर्वक जो है करने लगता है, जिसको कि अभी वो अपने प्रथम अवस्था में उसको करने में बहुत कठिनाई और घबराहट के साथ वो करता था, लेकिन अब वो पूरी उसको बड़े मनोयोग से वो व्यक्ति कर पा, बच्चा जो है वो कर पाता है। सीखने की पर को अलग अलग विद्वानों ने अलग तरीके से परिभाषित किया है। वुडवर्थ का कहना है कि एक क्रिया सीखना कही जा सकती है जहाँ तक कि वो व्यक्ति को अच्छे बुरे किसी भी प्रकार से विकसित करती है और उसके अनुभवों तथा परिवेश को पहले से भिन्न बनाती है। तो बनहट कहते हैं कि सीखना व्यक्ति के कार्यों में एक स्थायी रूपांतर लाना है, जो निश्चित परिस्थितियों में किसी इष्ट को प्राप्त करने अथवा किसी समस्या को सुलझाने के प्रयास में अभ्यास द्वारा जो है किया जाता है। तो गिल गिलफोर्ड कहते हैं कि हम इस शब्द की परिभाषा विस्तृत रूप में यह कहकर कह सकते हैं कि सीखना व्यवहार के परिणाम स्वरूप व्यवहार में कोई भी परिवर्तन है। इस तरह से अलग अलग विद्वानों ने उसे अलग अलग तरीके से परिभाषित किया है। सीखना और प्रौढ़ता, हम ये देखते हैं कि लर्निंग और मैच्योरिटी यानी दोनों ही व्यक्ति के विकास में सहायक हैं और इनमें घनिष्ठता इतनी है कि एक दूसरे को इनसे अलग करके हम नहीं देख सकते। प्रौढ़ता व्यक्ति की वह स्वाभाविक अभिवृद्धि है जो कि बिना किसी विशेष परिस्थिति के जैसे शिक्षा अभ्यास से अनवरत रूप से जो है चलती रहती है। जैसे हम देखते हैं कि सभी बालक एक निश्चित समय पर बोलना चलना आदि सीख लेते हैं, भले उनकी परिस्थितियाँ कितनी भी विपरीत हों। और अपने जबकि इसके विपरीत सीखने की प्रक्रिया जो है वो वातावरण प्रदत्त उत्तेजक जो व्यक्ति की भावनाओं को परिवर्तित करते हैं और बालक जो है परिस्थिति के अनुसार अपने अनुभवों के आधार पर सीखता है, जिसमें उसकी शिक्षा व अभ्यास जो है वो हमें दोनों ही देखने को मिलते हैं। इस प्रकार जो है ये सीखने और ये मैच्योरिटी में मैच्योरिटी में ये अंतर हमें देखने को मिलता है। सीखने के मुख्यतः जो है वो दो उद्देश्य माने गए हैं। पहला है कौशल अर्जन और दूसरा है ज्ञानोपार्जन। कौशल अर्जन का अर्थ होता है कि सीखने की प्रक्रिया द्वारा संवेदनात्मक नाड़ी जाल संबंधी रूपांतर लाना तथा उन पर समुचित नियंत्रण रखना।
इसमें हम संवेदनात्मक नामक प्रक्रिया को समझ कर उनसे सीखते हैं, जैसे लिखना, पढ़ना, संगीत की भाषा का ज्ञान करना आदि। और इसमें कई मनोवैज्ञानिक तत्व काम करते हैं, स्मृति, ध्यान, संवेदना, प्रेरणा, वंशानुक्रम, आदत, इस तरह के। दूसरा होता है ज्ञानोपार्जन का आशय है मानसिक और संवेदनात्मक सह परिवर्तन और आत्मनियंत्रण। ये जो है, इसमें जो ज्ञानोपार्जन होता है इसके कई उपभेद भी हो सकते हैं, जैसे प्रत्यक्षीकरण यानी लर्निंग बाय परसेप्शन, प्रत्यय दूसरा प्रत्यय या संकल्पना ज्ञान यानी लर्निंग बाय कंसेप्शन, तीसरा सहचार्य से सीखना यानी लर्निंग बाय एसोसिएशन। इस तरह से जो है ये सीखा जाता है। अब संगीत में हम जो शिक्षण देखते हैं कि वैदिक काल में संगीत जो है एक महत्वपूर्ण विषय के रूप में स्वीकार कर लिया गया था, जिसमें उसी समय से उसको सिखाने की भी व्यवस्था की गई थी और ये माना गया था कि संगीत को प्रमुख रूप से गुरु शिक्षक के संपर्क में एक प्रभावित होने वाली विद्या माना था। इसको एक गुरुमुखी विद्या जो है प्रारंभ से ही माना गया है। पर मध्यकाल में संगीत सीखने की कोई निश्चित व्यवस्था हमें नहीं देखने को मिलती, क्योंकि इस समय जो है संगीत मात्र एक मनोरंजन की वस्तु बन गई थी। इस कारण जो है ज़्यादातर कलाकारों का ध्यान या तो राजाशय प्राप्त करने की तरफ था या वो बादशाह को प्रसन्न करने के लिए अपनी संगीत साधना करते थे। इस प्रकार ये इस समय की स्थिति ने जो था भारतीय संगीत में घरानों को जन्म दिया। और अब इस समय जो व्यक्ति ये को संगीत का सीखने का की इच्छा होती थी तो उसको इन्हीं घरे घरानेदार कलाकारों के पास जाना पड़ता था। संगीत सीखने को जो निबद्ध करने वाले तत्व हैं वो मुख्यतः तीन माने जाते हैं। पहला है मनोवैज्ञानिक तत्व, जिसमें दूसरा है शारीरिक तत्व और तीसरा है वातावरण संबंधी तत्व। यानी इन संगीत को सीखने में हमें ये तीन तत्व हमें देखते हैं कि ये तीन तत्वों की मुख्य भूमिका रहती है। मनोवैज्ञानिक तत्व यानी प्रेरणा ही संगीत सीखने में सहायक होती है। एक प्रेरणा के द्वारा ही बालक में संगीत के प्रति रुचि होती है और ये प्रेरणा जो है मुख्यतः दो प्रकार की होती है, एक आंतरिक प्रेरणा, दूसरी बाह्य प्रेरणा। इसी तरह शारीरिक तत्व में हम देखते हैं कि संवेदना, शारीरिक व्यवस्था, ये सारे गुण जो है हमें संवेदना आदि ये चीज़ देखने को मिलती है। जैसे अब संवेदना पहला गुण है शारीरिक तत्व में, क्योंकि संगीत जो है वो उसके लिए श्रवण संवेदना जो है सबसे इम्पोर्टेंट होती है, क्योंकि संगीत सीखने के लिए व्यक्ति के कान तथा श्रवण संवेदना तीव्र होनी चाहिए, इसलिए तभी वो संगीत को अच्छी तरह से सीख सकता है। दूसरा उसकी शारीरिक अवस्था, जो शारीरिक अवस्था को स्थिर करते हैं वो आयु और परिपक्वता बालक में परिपक्व होने पर अच्छी तरह सीख सकता है। मतलब जैसे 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 बच्चा बढ़ेगा, उसकी आयु, उसकी अवस्था पे वो डिपेंड करता है, उससे उसकी जो सीखने की प्रक्रिया है, वो भी जो है प्रभावित होती है। तीसरा जो है वातावरण संबंधी तत्व। वातावरण जो है वो बालकों को सीखने में बहुत सहायता प्रदान करते हैं। तो इसमें काली सीशोर है, उन्होंने अपनी पुस्तक में साइकोलॉजी ऑफ़ म्यूज़िक में बारह जो हैं नियम बताए हैं कि सीखने के अलग अलग जो हैं नियम उन्होंने चर्चा की है। अब संगीत में हम ये देखते हैं कि मुख्यतः उसके जो सिद्धांत हैं वो है कि एक तो अनुकरण द्वारा सीखना, यानी लर्निंग बाय इमिटेशन, क्योंकि भारतीय संगीत की में सीखने की प्रमुख विधि जो है अनुकरण ही है। अनुकरण का अर्थ ही होता है कि हम दूसरे की क्रियाओं को अच्छी तरह से गौर से जब देखते हैं और उसको वैसा ही करने की कोशिश करते हैं तो वो अनुकरण है। और भारतीय संगीत जो है वो उसमें ये जो है ये प्रमुख विधि मतलब हम देखते हैं कि संगीत में ये आवश्यक है, क्योंकि अनुकरण की परिभाषा हम ये दे सकते हैं कि अनुकरण एक स्वाभाविक प्रवृत्ति है जो सामूहिक प्रजाति में पाई जाती है, जिसके कारण एक व्यक्ति दूसरे के द्वारा किए गए कार्यों और क्रियाओं की नकल करने का प्रयास करता है। और संगीत चूँकि एक प्रैक्टिकल विद्या है, इसलिए अनुकरण के बिना इसको सीखना असंभव है। और इसके लिए मनो ड्रोवर ने इसके ज्ञात और अनुकरण और अज्ञात अनुकरण दो प्रकार बताए। तो इसी तरह मैकडूगल ने सहज अनुकरण, विचारजन अनुकरण, विचारात्मक अनुकरण, इस प्रकार तीन प्रकार बताए। इसके अलावा जो है हम देखते हैं कि अनुकरण द्वारा सीखा, दूसरा निरीक्षण से सीखना, कि निरीक्षण जो है वस्तुतः प्रत्यक्षीकरण ही है। मतलब कई बार व्यक्ति जो है निरीक्षण से सीखता है और यह विधि जो है उसकी जीवन पर्यंत चलती रहती है, क्योंकि हम देखते हैं कि प्रसिद्ध कलाकार होने के बाद भी व्यक्ति जो है कलाकार दूसरे को निरीक्षण, उसका निरीक्षण करता है और उसके बाद अपने गायन वादन में वो सुधार लाता है। तीसरा जो है वो है सूझ द्वारा सीखना, यानी सूझ के द्वारा, यानी साधारण रूप से वह क्रियाएँ सूझ द्वारा सीखने की क्रियाएँ होती कहलाती हैं, जो व्यक्ति की स्थिति का अवलोकन करके समस्या को पूर्ण रूप से समझने की स्थिति का अवलोकन करके समस्या को पूर्ण रूप से समझने के योग्य बनाती हैं। इसके दो भेद हैं, एक सामान्यकरण, दूसरा भेदकरण। तो इसके लिए मुख्यतः सूझ के द्वारा जब सीखने की क्रिया होती है तो उसके लिए मुख्यतः शिक्षक के लिए आवश्यक है कि वो पहला तो पूर्ण समस्या का प्रस्तुतिकरण पर ध्यान दे, दूसरा सिखाने में गतिशीलता रखे, तीसरा ज्ञानात्मक एवं संवेदा संवेगात्मक तत्परता उसमें अध्यापक में हो, चौथा वो बच्चे को जो है समय समय पर उसके लिए, उसके विद्यार्थी को समस्या के हल के लिए और उसको आगे बढ़ने के लिए निरंतर प्रोत्साहित करे। इस प्रकार हम ये देखते हैं कि आज भारतीय संगीत को सिखाने की कई आधुनिक पद्धतियाँ हैं, क्योंकि आज जो हम संगीत हम देखते हैं कि वो विद्यालयों, महाविद्यालयों, विश्वविद्यालयों में पहुँच चुका है। अब यहाँ इसलिए संगीत के भी कई क्षेत्र जो है अनेक रूप में हमें संगीत के जो है वो संगीत का हमें में कलाकार जो है वो अलग अलग रूपों में नज़र आता है। जैसे कहीं शिक्षक के रूप में तो कहीं मंच प्रदर्शक कलाकार के रूप में तो कहीं शास्त्र व रचनाकार के रूप में तो कहीं संगीत आलोचक के रूप में। तो इस प्रकार जो है नई कई विधियों से भी संगीत को सिखाया जा सकता है, जैसे प्रदर्शन द्वारा सीखना, दृष्टि द्वारा सीखना, खेलों के द्वारा, और उसको ये रेडियो, टेलीविज़न, टेली है। और आज तो वर्तमान समय में यूट्यूब और इस तरह की चीज़ें इस तरह की हैं जिसमें कई माध्यम से जो है बच्चा जो है संगीत को सीख सकता है और अपनी कला का जो है पर आगे परिमार्जित कर सकता है। Thank you.